हेलो फ्रेंड्स, यदि आप प्रेग्नेंट हैं और pregnancy में आपको बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रही है तो आपके मन में सवाल ज़रूर होगा कि मुझे ये ईचिंग क्यों हो रही है, क्या इसके कारण है और क्या मेरे बच्चे पर इस ईचिंग का प्रभाव पड़ेगा, क्या मुझे सावधान होना चाहिए और क्या मुझे DOCTOR के पास जाना चाहिए। तो इन्हीं सारे सवालों के जवाब लेकर मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपके साथ उपस्थित हूँ और इस पूरे वीडियो में हम pregnancy में होने वाली खुजली ईचिंग के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो pregnancy में जब भी आपको खुजली होती है तो जनरली वो सेकंड ट्राइमेस्टर के लास्ट में या फर्स्ट थर्ड ट्राइमेस्टर के फर्स्ट में शुरू होती है, यानी कि ये कह सकते हैं कि सातवें आठवें महीने के आसपास आपको pregnancy में ईचिंग होती है जनरली। बट ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि आपको शुरू में नहीं हो सकती या लास्ट में नहीं हो सकती या बीच में नहीं हो सकती। अब जब भी खुजली होती है तो हमारे मन में सवाल कारण का आता है कि आखिर ये खुजली के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो जब से मोस्ट कॉमन कारण है खुजली होने का, that is a dryness of the skin, यानी कि स्किन का सूखापन या रूखापन। जनरली कई बार सर्दियों में pregnancy होती है और बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है, इसकी वजह से भी ईचिंग होती है। तो इसका सीधा सीधा सा उपाय है कि आप इमोलिएंट्स, बॉडी लोशन या ऑयल या अपना बॉडी का मॉइस्चराइजेशन अच्छे से करें। और अगर इन सब चीज़ों से भी आपको आराम नहीं मिल पा रहा है तो आप ग्लिसरीन का इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्लिसरीन में आप गुलाब जल मिला सकते हैं और उसको अपनी बॉडी पे अप्लाई कर सकते हैं। रात में एक बार कर सकते हैं, दिन में एक बार कर सकते हैं, जिससे कि बॉडी का ड्राइनेस कम्प्लीटली चला जाएगा और ईचिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी अगर ये ड्राइनेस की वजह से है तो। दूसरा कॉमन कारण होता है एलर्जी, कि किसी किसी मरीज़ को डस्ट से, माइट से या और किसी चीज़ से एलर्जी हो सकती है। और अगर आपने उस ड्रग या फूड का कंजप्शन किया है, यानी कि कोई दवाई ऐसी ली है जिससे एलर्जी है, या कोई खाना ऐसा खाया है जिससे एलर्जी है, या आपको पा-, अ, किसी धूल मिट्टी से एलर्जी है और आप किसी धूल मिट्टी के एनवायरनमेंट में आप रह रहे हैं, जैसे कि अगर आपके घर में पेंट हो रहा है या सफाई हो रही है, तो हो सकता है कि आपको ईचिंग शुरू हो जाए और साथ में खांसी, जुकाम और छींकें भी शुरू हो जाए। That is a very common problem. तो अगर ऐसा है तो आप उस एनवायरनमेंट से दूर रहिए। और अगर आपको बार-बार किसी पर्टिकुलर फूड के बाद ईचिंग हो रही है या कोई दवाई के बाद हो रही है तो आप अपना एलर्जी टेस्ट करवा सकती हैं, जिससे कि आपको ये पता चल जाए प्रिसाइसली कि मुझे इस चीज़ से एलर्जी है, ताकि आप उस चीज़ से अपना दूरी बना के रख सकें। और कई तरह की वैक्सीन्स भी बनती हैं जिससे कि आपकी एलर्जी कम हो जाती है, लेकिन ये सब चीज़ें pregnancy के बाद आ, किया जाता है। pregnancy के दौरान सबसे अच्छा यही रहेगा कि आप उस दवाई का या खाने का इस्तेमाल ना करें। और यदि एलर्जी हो जाती है, खुजली हो रही है, तो आप DOCTOR को दिखा के दवाई ले सकते हैं। ये आराम से मैनेजेबल है, बट कई बार सीवियर कंडीशन भी हो सकती है, तो उसके लिए हॉस्पिटल में एडमिशन भी बनवाना पड़ सकता है। थर्ड कॉमन कारण है जो pregnancy का वेरी स्पेसिफिक कॉज है, जिसे कहते हैं कि ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस। ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस एक लीवर की बीमारी होती है जिसमें कि लीवर के एंजाइम्स बढ़ जाते हैं और साथ में बाइल साल्ट का लेवल भी बढ़ जाता है। और ये जो बाइल साल्ट होता है एक ऐसा केमिकल है जो स्किन के नीचे के हिस्सों में जमा हो जाता है और ये एक प्रोराइटिक एजेंट होता है। प्रोराइटिक एजेंट का मतलब होता है कि जो खुजली को इनिशिएट करता है।
तो जब खुजली होने लगती है तो लेडी पूरा हाथों पे, पैरों पे सब जगह खुजली करती है और कई पेशेंट तो इतनी ज़्यादा खुजली कर लेते हैं कि उनके स्किन से ब्लड आने लग जाता है। तो इस लेवल तक की भी खुजली इसमें हो सकती है। अब ये जो बाइल साल्ट है, लीवर का प्रोडक्ट है, लीवर से बनता है और उसका डिस्पोजल ठीक से नहीं हो पाता है क्योंकि ये किसी एंजाइम की कमी की वजह से होता है और ये बहुत हद तक जेनेटिक होता है, यानी जिस लेडी को होना है, जिसके जेनेटिक्स में ऐसा फ्रेमवर्क है, उसी को ये ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस होता है। तो इसका डायग्नोसिस करने के लिए हमें लीवर के एंजाइम टेस्ट कराने पड़ते हैं और साथ में बाइल साल्ट का लेवल चेक करना पड़ता है। तो इसके लिए आपको DOCTOR के पास जाना ज़रूरी होगा। DOCTOR आपको ये टेस्ट प्रिस्क्राइब करेंगे और टेस्ट के लेवल के अकॉर्डिंगली आपको मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेंगे। अब ये बहुत चिंताजनक स्थिति हो सकती है क्योंकि जो बाइल साल्ट होते हैं वो बच्चे के हार्ट के लिए कार्डियोटॉक्सिक होते हैं, यानी कि हार्ट को वो टॉक्सिसिटी होती है हार्ट की, और इससे कई बार धड़कन बंद हो जाती है, यानी कि बच्चे की डेथ हो सकती है। और ये डेथ बहुत सडन होती है, इसमें DOCTOR को भी जल्दी से नहीं पता चल पाता कि एग्जैक्टली क्या हुआ है और पेशेंट को भी नहीं पता चलता है। तो यदि थर्ड ट्राइमेस्टर में, यानी कि आपका नौवां महीना लग चुका है और आपको फिर खुजली और आपके एंजाइम लेवल्स बढ़े हुए हैं, तो हमारी सलाह आपको यही रहेगी कि आप जल्दी से जल्दी डिलीवरी करवा लीजिए, चाहे इसे नॉर्मल करवाइए चाहे सिजेरियन करवा लीजिए, लेकिन जैसे ही आप डिलीवरी करवा लेंगे बच्चा आपके पास सेफली आपके हाथों में होगा। यानी कि अब जो माँ के शरीर में जो एंजाइम या जो केमिकल बन रहा है वो बच्चे के हार्ट पे या बच्चे के शरीर पर कोई प्रभाव नहीं डाल पाएगा। ये सबसे अच्छा इलाज है क्योंकि बच्चा जब तक पेट में है तो माँ से संबंध होता है और माँ के अंदर जितने भी केमिकल, टॉक्सिन्स या अच्छी चीज़ें बन रही हैं वो सब बच्चे के पास पहुंचती है। दूसरा, यदि आपका टाइम कम है अभी, यानी कि अभी डिलीवरी के डेट तक आप नहीं पहुंचे हैं, तो डेफिनेटली हमें मॉनिटर करना पड़ता है। तो हम DOCTOR मॉनिटरिंग तो करते ही करते हैं, लेकिन आपको भी बोला जाता है, यानी मरीज़ को भी बोला जाता है कि बच्चे की मूवमेंट्स का ध्यान रखिए और यदि आपको लगता है कि बच्चे की मूवमेंट्स कम हो रही है या बिल्कुल नहीं हो रही है तो तुरंत DOCTOR को रिपोर्ट करना होता है। तो कई बार इमरजेंसी में भी सिजेरियन करना पड़ जाता है और यदि बच्चा कमज़ोर निकलता है तो उसे नर्सरी में एडमिट कराया जाता है। ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस को हल्के से ना लें क्योंकि ये गंभीर समस्या है और बच्चे की डेथ से संबंधित है, तो बिल्कुल भी इग्नोर ना कीजिए। यदि आपको खुजली है तो अपने DOCTOR को ज़रूर बताइए, क्योंकि हो सकता है कि ये सामान्य समस्या हो, यानी कि ड्राइनेस हो सकती है, एलर्जी हो सकती है या सिंपल प्रुराइटिस ऑफ pregnancy हो सकती है। बट जब तक ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस को आप एक्सक्लूड नहीं कर देते, जब तक हम इसे नॉर्मल नहीं मान सकते। और यदि ऑब्स्टेट्रिक कोलेस्टेसिस है तो बाइल साल्ट के लेवल से इसको मॉनिटर किया जाता है और प्रॉपर मेडिसिन दी जाती है और ये कोशिश की जाती है कि बेबी एक मैच्योरिटी एज तक पहुंच जाए और जब बेबी मैच्योरिटी एज तक पहुंच जाता है तो डेफिनेटली हम उसके डिलीवरी करवा लेते हैं। यदि आपको लगता है कि इसमें आपको और अभी सुझाव की ज़रूरत है या और ओपिनियन चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। हम आपके सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।